गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं आपकी worksheet नंबर 32 विषय गणित कक्षा छः हमारी तिथि दो फरवरी के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज की जो worksheet है उसमें हमें पढ़ना है कोण के बारे में। कोण का जो परिचय है, कोण के बारे में थोड़े से इंट्रोडक्शन, उसके बारे में थोड़ा जानेंगे, ठीक है। कोण होता क्या है, देखो दो किरणों के मध्य की आकृति कोण कहलाती है। किरण क्या होती है, आपने पढ़ा होगा, ये क्या है किरण, और ये क्या होता है आपका, ये क्या है रेखाखंड, ठीक है, जो दोनों तरफ से बंद होता है। मतलब सिंपल मैंने एक लाइन बना दी, और अगर मैं ऐसे लगा देती हूँ तो ये क्या है, एक रेखा है, ये रेखा है, ये रेखाखंड है, और ये क्या है, एक किरण है, ठीक है। तो दो किरण, जब दो किरण एक दो किरणों के मध्य की आकृति, इसके बीच की जो ये आकृति, ये जो हिस्सा होता है, ये होता है कोण, ठीक है। एक कोण का निर्माण तब होता है जब दो रेखाएं, जब दो रेखाएं या फिर किरण या रेखाखंड एक दूसरे से मिलती हैं। यहाँ पर देखो इस ओ पॉइंट पे दोनों मिल रही हैं, जब ये मिलती है तभी ये कोण बनता है। अगर ये यहाँ पे मिलेंगे ही नहीं तो इनके बीच में कोई कोण ही नहीं बनेगा, ठीक है। तो कोण को इसके द्वारा दिखाते हैं, ये एल नहीं है, एल ऐसे सीधा होता है, ये इस तरीके से आपको थोड़ा टेढ़ा बनाना है, ऐसे लेटा हुआ बनाना है, ठीक है। इसको दर्शा, ये क्या, इसका मतलब होता है कोण। अब मुझे मान लीजिए इसके अंदर कोण बताना है, कौन सा कोण है, कोण ओ पे बन रहा है, जिस पे बन रहा है वो बीच में आता है, ठीक है। तो आप काउंटिंग स्टार्ट करो, या तो इसको लिखो ए ओ बी, ठीक है, कोण ए ओ बी। उसके बाद है यहाँ पे कोण बी ओ ए, कैसे है, कोण बी ओ ए, ठीक है, इस तरीके से। अब ये तो हो गया कोण। अब उसके प्रकार देखो, कोण है जो चार प्रकार का होता है, न्यून कोण, समकोण, अधिक कोण और ऋजु कोण। तो न्यून कोण क्या होता है, नाम से ही पता चल रहा है, नीचे जो 90 डिग्री के कोण से, जो 90 डिग्री से कम होता है, वो 90 डिग्री से जितने भी कम होते हैं, जैसे इसके अंदर आ जाएगा पिछहत्तर है, 45 है, 60 डिग्री है, 30 है, 80 है, जो भी 90 से कम है वो सारे क्या हैं, न्यून कोण है, ठीक है। समकोण, समकोण जो ऐसा कोण जो 90 डिग्री ही हो, ठीक है, मतलब 90 से नीचे जो है वो है न्यून कोण, जो पूरा एक्यूरेट 90 हो वो क्या होता है, समकोण होता है। देखो ये क्या है, ये है समकोण, एक्यूरेट 90, ठीक है, बिल्कुल ऐसे स्ट्रेट होगा। और न्यून क्या क्या है, जो 90 से कम होगा, तो ये 90 है, यहाँ पे इस तरीके से 90 बनता है, तो इसके इधर इधर जो कोण बनेंगे इनके बीच में वो न्यून कोण होंगे, ठीक है। उसके बाद है अधिक कोण। अधिक कोण क्या होता है, ऐसा कोण जो 90 डिग्री से ज्यादा हो। अब 90 डिग्री से ज्यादा तो 270 और पता नहीं कितना आप बोल दोगे, है ना, लेकिन वो क्या होता है कंडीशन आपको 180 डिग्री तक, ये भी ध्यान रखना है। 90 और 180 डिग्री के बीच में, 90 से 180 डिग्री के बीच में जितने भी कोण होते हैं वो क्या होते हैं बेटा, वो अधिक कोण होते हैं, ठीक है। वो 90 डिग्री से ज्यादा हो गया तो ये 90 डिग्री था, 90 ये क्या थे, 90 डिग्री के इधर थे कम वाले न्यून कोण, तो 90 डिग्री के इधर वाले जो इसके उल्टे, इसके उल्टे इधर जो हैं वो 90 डिग्री से ज्यादा होंगे इधर वाले, तो वो क्या हो जाएंगे, अधिक कोण, जैसे ये बना हुआ है यहाँ पे, ठीक है, 90 डिग्री से ये ज्यादा है, उससे आगे चला गया, ठीक है। तो 90 से 120 डिग्री के, 180 डिग्री के बीच में जो कोण होते हैं वो होते हैं अधिक कोण। उसके बाद है ऋजु कोण। ये क्या होते हैं, जो अंश का कोण होता है वो, ठीक है, 180 मतलब ये स्ट्रेट लाइन है। आपको ये लाइन दे दी और पूछा गया कि भाई इसका कोण बताओ, तो आपको इस पे तो कोई कोण बना ही नहीं हुआ ऐसे करके या कुछ भी सिंपल लाइन का हम क्या कोण बताएं। तो बेटा जो स्ट्रेट लाइन, जो सीधी रेखा होती है, इस इस पे 180 डिग्री का आपका कोण बनता है, ठीक है। तो जो सीधी रेखा है वो क्या हो जाएगी हमारी ऋजु कोण, ठीक है। आपको प्रकार पता चल गई। अब हम चलते हैं हमारे अभ्यास पे। हमें अभ्यास करना है। सबसे पहला प्रश्न है हमारा, आपको क्या करना है, मिलान करना है। 180 डिग्री कौन सा होता है, न्यून, ऋजु, समकोण, अधिक कोण। तो 180 तो क्या होता है, ऋजु कोण होता है, तो ये इस पे आ जाएगा फर्स्ट। 90 डिग्री क्या होता है, 90 डिग्री तो समकोण होता है, ये हो जाएगा दूसरा। और 135, 90 से ज्यादा है और 180 से कम है, वो क्या होता है, अधिक। 90 से ज्यादा क्या होता है, अधिक कोण, तो ये हो जाएगा तीसरा। और चौथा है 60 डिग्री, 90 से कम है तो 90 से सारे कोण जो कम है वो क्या होंगे, न्यून कोण, ये हो जाएगा चौथा। मैंने मिला भी दिए और नंबरिंग भी लिख दी है ताकि आपको समझ आए, जो भी आपको अच्छा लगे उस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। पहला प्रश्न हो गया, इसको रफ कर दो। अब अगले प्रश्न पे चलते हैं। प्रश्न नंबर दो, इसको फटाफट से नोट कर सकते हो या इसका स्क्रीनशॉट लग सकते हो। क्वेश्चन नंबर दो देखो, प्रश्न नंबर दो, प्रश्न दो में आपको कुछ कोण दिए हुए हैं, ठीक है। प्रत्येक कोण का प्रकार लिखना है, ये अधिक कोण है, न्यून कोण है, ऋजु कोण है या फिर आपका समकोण है, ठीक है। पहले है पिचहत्तर, सेवेंटी फाइव कैसा है, नब्बे से कम है ये तो, जो नब्बे से को कम होता है वो क्या होता है, वो तो न्यून कोण होता है, तो इस पे क्या लिख दोगे आप, न्यून, ठीक है, इस पे क्या लिख दोगे, न्यून कोण, ठीक है। दूसरा देखो 115 है, ये तो नब्बे से ज्यादा है और 180 से कम है, तो नब्बे से ज्यादा क्या होता है, अधिक कोण, क्या हो जाएगा ये, अधिक कोण। अगला देखो 140, 140 क्या है, नब्बे से ज्यादा है, 180 से कोण है, ये भी तो फिर अधिक ही हो गया ना, ये भी क्या हो गया, अधिक कोण, ठीक है। और 20 बताओ, 20 चौ, अब चौथा देखो, 20 तो 90 से कम ही है, ये भी क्या हो जाएगा, न्यून कोण, ये भी क्या हो जाएगा आपका, न्यून कोण। फिर देखो 180 डिग्री, 180 डिग्री कौन सा होता है, ये होता है ऋजु कोण, ठीक है, ऋजु कोण, ठीक है, जो पूरा एक्यूरेट 180 होता है। उसके बाद 120, 120 डिग्री 90 से ज़्यादा है और 180 से कम है, तो 90 से ज़्यादा 180 से कम, ये क्या होगा, अधिक कोण, है ना। समझ में आ रहे हैं ना आपको सारे जो कोण हैं, कौन से कौन से प्रकार के हैं, कैसे पता लगेगा। 80, 80 डिग्री 90 से कम है, 90 से कम न्यून कोण, इनके नाम से ही पता लग रहा है अधिक, नब्बे से जो अधिक होगा, न्यून, न्यून मतलब कम होता है, जो नब्बे से कम होगा। और 180 और, और जो 90 डिग्री वाला वो तो समकोण है, जो ये तो हमें आते ही हैं। 90 डिग्री क्या है, समकोण है, ठीक है, हो गया। तो ये हमारा होता है सेकंड क्वेश्चन। तो सेकंड क्वेश्चन के भी हमने सारे आंसर्स कर लिए हैं। ये आपको नहीं अच्छे से समझ में आ रहा है तो मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं आपके लिए, यहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। प्रश्न नंबर दो के सारे उत्तर मैंने यहाँ पे लिखे हुए हैं जो हमने अभी डिस्कस किए, ठीक है। तो आज की worksheet में हमें ये दो प्रश्न दिए गए थे। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गए हैं। कोई भी डाउट है पूरी worksheet में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Thank you and have a great day. God bless you.